अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में है सो अपन कल की हियरिंग के मुताबिक थोड़े क्वेश्चंस पर डिस्कस करेंगे। क्या सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग तीन दिन के बाद में फ़ाइनल आएंगी या नहीं, पहला क्वेश्चन। एंड दूसरा क्वेश्चन, final year students को एग्ज़ाम्स रहेंगे या नहीं रहेंगे। और तीसरा क्वेश्चन, जो भी इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर और जो है सो degree first year second year BTech first year second year students है उनका क्या होगा। और सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हजरात हैं, आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए। तो जैसा कि पहला क्वेश्चन ये है, कल की हियरिंग के बाद कई सारे लोगों के मन में ये डाउट आ रहा कि परसों तीन दिन के बाद में जो है सो अपने को फाइनल डिसीजन आएगा या नहीं आएगा, और आएगा तो भी क्या आएगा बोल के। तो क्यों बोले तो सुप्रीम कोर्ट में क्या है बोले तो अब कई सारे एडवोकेट्स को ये लोग बोल दिए जो यूजीसी अगेंस्ट है पिटिशन डाले सो वाले, उन लोगों को तीन दिन का टाइम दिए, उन लोग फाइनल जो भी है रिटर्न सबमिशन कर देना है। और यूजीसी क्लियरली ये बोल दिया कि तीन दिन के बाद में आपको फाइनल डिसीजन मिल जाएगा, नो पोस्टपोन। क्यों बोले तो कई बार पोस्टपोन होते भी जा रहा। और then second question ये है कि जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे, तो यूजीसी वाला क्या करा, क्लियरली मेंशन कर दिया कि बिना एग्ज़ाम्स के ये डिग्री नहीं देंगे, और हो सके तो सितंबर थर्टी से पहले ऑल यूनिवर्सिटीज़ वाले एग्ज़ाम्स ले लेना है। तो अब उसके मुताबिक देखना है कि यूजीसी तो कंपलसरी एग्ज़ाम्स बोल दिया, मगर फिर भी सुप्रीम कोर्ट में अब अपने जो भी स्टूडेंट्स अगेंस्ट केस डाले वो लोग क्या रिटर्न सबमिशन देते, क्या फिर चांसेस है कि पोस्टपोन होने के। मगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा गया तो चांसेस निन्यानवे परसेंट पोस्टपोन होने के नहीं है। तो ये बोल सकता हूँ कि आप लोग प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। क्यों बोले तो अब एग्ज़ाम्स तो कंपलसरी यूजीसी तो पीछे हटे हुआ नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट वाले हैं ना यूजीसी से डिसएग्री भी नहीं। अगर वो लोग यूजीसी से डिसएग्री रहते थे तो अपना केस जीत जीतने के चांसेस थे। तो मगर ये केस देखते हुए ऐसा दिख रहा है कि प्रिपरेशन कर लेना चाहिए। और जहाँ पे ज़्यादा कोरोना केसेस है वहाँ है सो ऑनलाइन एग्ज़ाम होएगा, तो अब ऑफलाइन तो मुश्किल है। तो अब देखना ऑनलाइन या ब्लेंडेड मोड क्या टाइप में ये लोग एग्ज़ाम्स लेंगे, यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर है। और उसके ऊपर भी वीडियो आई तो मैं कुछ अपडेट आई तो वीडियो बना दूंगा। और जो लास्ट क्वेश्चन है, इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स जो है वो लोग भी कब से की प्रोटेस्ट कर रहे हैं, फाइट कर रहे हैं, मगर N S U I members भी कितना की फाइट कर रहे हैं, मगर वो लोगों का कुछ भी अपडेट नहीं आया। हो सकता वो लोगों को नेक्स्ट ईयर या फिर केसेस थम गए तो दिसंबर फर्स्ट या सेकेंड वीक में उन लोगों के एग्ज़ाम्स रहेंगे, नहीं तो सेकेंड ईयर के साथ एग्ज़ाम्स देना है। और then second चीज़ क्या है बोले तो डिग्री बीटेक और के first year second year third year students जो भी है वो लोगों को प्रीवियस सेमेस्टर मार्क्स और अपने असाइनमेंट मार्क्स फिफ्टी फिफ्टी करके वो लोगों को पास कर देंगे as per U G C guidelines और एच आर डी मिनिस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वो लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो लोगों को पास कर देंगे। क्यों बोले तो कई सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट है, वो लोग पास कर दिए बोल के तो कब से की बोल रहे, मगर ना अभी तक कुछ रिजल्ट रिलीज़ करे ना कुछ ऑफिशियल नोटिस रिलीज़ करे। और बीच में जो है सो यूजीसी सॉरी यूनिवर्सिटीज़ वाले J N T U O U वाले भी हम लोग हुआ तो एग्ज़ाम्स ले सकते हो बोल के एक अपडेट डाले थे। तो मगर एज़ पर यूजीसी अपने को यूजीसी कुछ फॉलो करना है। क्यों बोले तो किसी स्टेट को क्या है कुछ भी राइट्स नहीं है, तो वो हिसाब से क्या है बोले तो आपको है सो एग्ज़ाम्स नहीं होंगे, आप लोगों को प्रमोट कर देंगे। और प्रमोट हो गए बाद से एग्ज़ाम्स रहेंगे या नहीं रहेंगे बोल के बच्चों को डाउट है। तो उसके रिगार्डिंग क्या है बोले तो अगर आप वो मार्क्स से सहमत नहीं है, अगर आप इम्प्रूवमेंट देना चाह रहे तो आप इम्प्रूवमेंट लिख ले सकते। तो आप क्या है टेंशन फ्री हो जाइए। अब देखना है सुप्रीम कोर्ट की तीन दिन के बाद में हियरिंग क्या आती, बच्चों को पास कर रहे, फेल कर रहे या प्रमोट कर रहे, फाइनल मालूम होएगा और अपने को फाइनल डिसीजन मिल जाएगा। तो एक चीज़ तो कंफर्म हो गई कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अब ये जो भी ट्वेंटी टू को हियरिंग है ट्वेंटी फर्स्ट तीन दिन के बाद में, उसमें आपको क्लैरिटी मिल जाएंगी, कंक्लूजन मिल जाएगा, नो मोर पोस्टपोन। तो अब देखना है और प्रिपरेशन करिए एग्ज़ाम्स के लिए। अगर आपको कुछ भी डाउट है कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूँगा। ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।